हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे इस वीडियो में। इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं प्रतिशत के बारे में। यानी कि फ्रेंड्स, इस वीडियो में आज मैं आपको सिखाऊंगा कि प्रतिशत कैसे निकालते हैं। तो फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो को देखने के बाद आप किसी भी संख्या का प्रतिशत आसानी से निकाल सकते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं आपको प्रतिशत को एकदम ईजी से ईजी मेथड से निकालना सिखाऊंगा। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं वीडियो को और जानते हैं कि प्रतिशत कैसे निकालते हैं। देखें, प्रतिशत निकालना सीखें। तो देखिए फ्रेंड्स, इसे बोलते हैं प्रतिशत। अब इसके नाम से ही पता चल रहा है, प्रति जोड़ प्लस शत, यानी कि प्रत्येक सौ पर निकालना हमारा प्रतिशत कहलाता है। और फ्रेंड्स, प्रतिशत का जो साइन होता है वह इस तरीके का होता है और इसे इंग्लिश में percentage बोलते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, अब बात करते हैं पहले सवाल की। पहला सवाल है हमारा पाँच सौ का बीस परसेंट। तो फ्रेंड्स देखिए, हम पाँच सौ का बीस परसेंट कैसे निकालेंगे। तो फ्रेंड्स, हमें कुछ नहीं करना है, आपको कोई भी संख्या दी जाए कि इतने का इतना प्रतिशत निकालिए। तो फ्रेंड्स, जैसे मैंने लिया यहाँ पर पाँच सौ का बीस प्रतिशत निकालिए। तो देखिए इसे हम कैसे करेंगे, हमें लिखना है यहाँ पर सोल्व। तो फ्रेंड्स, इसे हम कैसे सोल्व करेंगे, देखिए सबसे पहले हम लिखेंगे पाँच सौ, यानी कि जिसका हमें प्रतिशत निकालना है। और फ्रेंड्स, जितना हमें प्रतिशत निकालना है फिर उसे लिखेंगे, हमें निकालना है इसका बीस परसेंट। अब फ्रेंड्स, अब क्या करना है, हमें इन दोनों के आपस में गुणा कर देनी है। और फ्रेंड्स देखिए, हमें पाँच सौ का बीस प्रतिशत निकालना है। तो फ्रेंड्स, हम बीस के आगे से जो प्रतिशत लगा है उस साइन को हटा देंगे। और जब फ्रेंड्स इस साइन को हम हटाएंगे, यानी कि फ्रेंड्स जब हम प्रतिशत का साइन हटाएंगे तो हमारा बटे में सौ चला जाएगा, क्योंकि फ्रेंड्स प्रतिशत का मतलब ही होता है सौ। तो देखिए अब फ्रेंड्स इससे ये कैंसिल हो जाएंगे, यानी कि ये दो जीरो हमारी इन दो जीरो से कैंसिल हो जाएंगे। और अब बचेगा हमारा पाँच गुणा बीस। तो फ्रेंड्स पाँच और बीस की गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा पाँच दूनी दस और जीरो का जीरो, यानी कि पाँच सौ का बीस परसेंट होगा हमारा सौ। यही हमारा आंसर हो जाएगा। अब फ्रेंड्स हम बात करते हैं इसी के टाइप की दूसरे सवाल की। तो फ्रेंड्स देखिए, दूसरा सवाल है हमारा चार सौ पचास का चालीस परसेंट निकालिए। तो देखिए फ्रेंड्स, इसे हम कैसे करेंगे, इसे भी हम वैसे ही सोल्व करेंगे जैसे हमने पहला सवाल किया था। तो देखिए इसे हम लिखेंगे, सबसे पहले सोल्व लिख लेंगे यहाँ पर, और हमें निकालना है चार सौ पचास का चालीस परसेंट। तो सबसे पहले हम चार सौ पचास लिख लेंगे और कितना निकालना है हमें, इसका निकालना है चालीस परसेंट। तो यहाँ पर गुणा में चालीस लिख देंगे। और फ्रेंड्स अब क्या करना है हमें, अब इस प्रतिशत के साइन को हटा लेना है और बटे में चला जाएगा हमारा सौ। तो देखिए यह हो जाएगा हमारा, इस जीरो से ये वाली जीरो कैंसिल हो जाएगी और इस जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगी। तो फ्रेंड्स हमारा कितना बचेगा, हमारा बचेगा पैंतालीस गुणे चार। यानी कि फ्रेंड्स अब हमें क्या करना है, अब हमें पैंतालीस और चार की गुणा कर लेनी है। तो देखिए पैंतालीस और चार की गुणा करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, पाँच चौक बीस, हाथ से लग जाएंगे दो, और चार चौक सोलह और दो, यानी कि ये हो जाएगा हमारा अट्ठारह। यानी कि फ्रेंड्स जो हमारा चार सौ पचास का चालीस परसेंट होगा वह होगा हमारा एक सौ अस्सी। तो फ्रेंड्स इस तरह आप किसी भी संख्या का प्रतिशत आसानी से निकाल सकते हैं। अब फ्रेंड्स हम बात करते हैं कि रिजल्ट का प्रतिशत कैसे निकालते हैं। देखें तो फ्रेंड्स देखिए, यदि आप रिजल्ट का प्रतिशत निकालना चाहते हैं, यानी कि फ्रेंड्स यदि आपके नंबर में से कुछ नंबर आए हैं तो उनका प्रतिशत आप कैसे निकालेंगे। देखिए, जैसे आप हाई स्कूल पास करते हैं तो उसमें रिजल्ट बनता है 600 नंबर से। यदि आपके 600 में से 540 नंबर आए हैं तो आप कैसे पता करेंगे कि आपकी कितनी परसेंट आई हैं। तो देखिए, इसे भी हम कैसे सोल्व करेंगे। देखिए, इसका भी एक सिंपल सा रूल है, वो आपके मैं बताने वाला हूं, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। देखिए, यदि आपके 600 में से 540 नंबर आए हैं तो आपको क्या करना है, जितने आपके नंबर आए हैं तो उन्हें आपको ऊपर रखना है, यानी कि जितने आए हैं नंबर जो आपके प्राप्त अंक हैं उन्हें सबको ऊपर लिखना है और जितने में से आए हैं उन्हें क्या करना है, उन्हें बटे में लिखना है। तो इसे लिख लेंगे बटे में, यानी कि 600 में से आपको 540 नंबर मिले हैं। अब फ्रेंड्स अब हमें क्या करना है, हमें प्रतिशत निकालना है। तो फ्रेंड्स अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर प्रतिशत की गुणा कर देंगे, क्योंकि फ्रेंड्स जब हमें प्रतिशत निकालना होता है तो उसमें हम 100 की गुणा कर देते हैं। अब देखिए यह हो जाएगा हमारा, ये दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएगी। अब कितना बचेगा हमारा, यह बचेगा ऊपर 540 बटे में छह। तो फ्रेंड्स देखिए अब इसे भाग कर लेंगे, छह से काटेंगे, छह निम्मा चौवन, ये जाएगा नौ बार और जीरो की जीरो। तो फ्रेंड्स आपका आ जाएगा 90 परसेंट। यानी कि फ्रेंड्स यदि कोई विद्यार्थी 600 में से 540 अंक लाता है तो उसके 90 परसेंट बनेंगे। तो फ्रेंड्स इस तरह आप किसी भी संख्या का प्रतिशत आसानी से निकाल सकते हैं और रिजल्ट का भी प्रतिशत निकाल सकते हैं। यदि फ्रेंड्स आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।